हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका Hello Teachers पर। मैं आपका जीएस मेंटर Gyanprakash Jha आपके सामने हाजिर हूं और जनरल साइंस की क्लास लेकर। तो जितने भी बच्चे देख रहे हैं सभी बच्चे एक बार जुड़ जाएंगे। वीडियो को दोस्तों आप लोग शेयर कर देंगे, सभी बच्चे सेशन को लाइक भी कर देंगे। फिर हम लोग स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को और देखते हैं आज के महत्वपूर्ण सवालों को। दोस्तों ये जो आपका अभी एग्जाम होने वाला है ctet का थर्टी फर्स्ट जैन को, उसमें दोस्तों जो भी आपके साइंस के जैसे भी सवाल पूछे जाएंगे उस प्रकार का हम लोग MOCK TEST लेकर आए यहाँ पर, ताकि आपको उसका बेनिफिट मिल सके एग्जाम में। ठीक है, तो सभी बच्चे एक बार सेशन को शेयर कर देंगे। बात करता है दोस्तों, ये मेरा इंट्रोडक्शन है, आप हम Unacademy के ऐप पर फॉलो भी कर लेंगे ताकि मेरी क्लास मिलेगी आपको तीन बजे। कहाँ पर? Unacademy के ऐप पर। कब मिलेगी? मंडे टू सैटरडे, है ना, तीन बजे आपको क्लास मिलेगी मंडे टू सैटरडे। कहाँ पर? Unacademy के ऐप पर। तो आप लोग जुड़ना नहीं भूलेंगे। बात करते हैं दोस्तों इसके बाद तो आप हमारे प्लस कोर्स से भी जुड़ सकते हैं। अभी आपका सुपर tet, यूपी का जो सुपर tet एग्जाम है उसका प्लस कोर्स स्टार्ट हो रहा है थर्टी थर्टीन्थ ऑफ जैन को, ठीक है, जो कि आपका मार्च तक चलेगा, है ना, जनवरी से लेकर थर्टीन जैन से लेकर आपका ये ट्वेंटी थर्ड ऑफ मार्च तक ये क्लास चलेगा। तो उसके लिए आप जुड़ सकते हैं, जिसमें आपको डेली लाइव क्लासेस मिलेगी, लाइव टेस्ट एंड क्विजेज मिलेंगे, डिफरेंट एग्जाम के लिए स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज मिलेंगे और इन सभी का आपको अनलिमिटेड एक्सेस भी मिलेगा। इसके लिए करना क्या है, आपको Unacademy के Subscription प्लेटफॉर्म पर रजिस्टर करना है, जिसके लिए आपको Unacademy का लर्निंग ऐप इंस्टॉल करना है। उसके बाद आपको अपना गोल teaching exams सेलेक्ट करना है, फिर आपको गेट Subscription पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके पास ये ऑप्शंस होंगे जिसमें आप या तो ट्वेल्व या ट्वेंटी फोर मंथ कोई भी आप एक ऑप्ट करेंगे। उसके बाद दोस्तों ये कोड यूज़ करेंगे, इस कोड को यूज़ करने पर आपको मिलेगा टेन परसेंट का डिस्काउंट। देन आप प्रोसीड टू पे पर क्लिक करेंगे, पेमेंट करेंगे और पेमेंट करने के बाद आप Unacademy के Subscription का बेनिफिट ले पाएंगे। और दोस्तों याद रखेंगे, अगर आप सिक्स, ट्वेल्व और ट्वेंटी फोर मंथ का Subscription लेते हैं तो आपके पास नो कॉस्ट ईएमआई का ऑप्शन भी अवेलेबल होता है। इसका मतलब ये है कि आप इसी अमाउंट को छोटे-छोटे इंस्टॉलमेंट में पे कर सकते हैं। लाइक ट्वेंटी फोर मंथ का जो है आप इसे टू सेवेंटी पर मंथ में और ट्वेल्व मंथ का है आप इसे फोर फिफ्टी पर मंथ में पे कर पाएंगे। ठीक है, चलिए सभी बच्चे जुड़ चुके हैं। गुड इवनिंग आकांक्षा जी, अतुला उपाध्याय जी, मधु शर्मा जी, योगेश शर्मा जी, सिंपी कटियार जी, सविता जी, सुमित घोष जी, रवि रंजन जी, शर्मिष्ठा जी, आयुष जी, बहुत बढ़िया, योगेश जी, सभी लोग जुड़ गए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। और दोस्तों टोटल आपका आज के सेशन में 25 क्वेश्चन है। कल भी आपका ctet का MOCK TEST होगा, जिसमें हम लोग MOCK TEST-18 देखेंगे कल। कल जो आपकी क्लास होगी सुबह 9 बजे होगी, आपकी शाम में 7 बजे और रात में आपकी कितने बजे, 9 बजे होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। और आज का पहला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर। सेशन को सभी बच्चे शेयर कर दीजिएगा। मैथ के लिए आप आयुष सर की क्लास देख सकते हैं, माधवी मैम की क्लास देख सकते हैं इंग्लिश के लिए, महेंद्र मेहरा सर की क्लास ईवीएस और जीएस के लिए देख सकते हैं, विजय सर की क्लास आप रीजनिंग के लिए देख सकते हैं। पहला सवाल, gas used as a disinfectant in drinking water is, पीने के पानी में कीटाणुनाशक के रूप में इस्तेमाल होने वाली गैस है कौन सी? हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, फ्लोरीन और क्लोरीन। इसका आप लोग जवाब दीजिए। बिल्कुल मधु जी, लास्ट वीक में मैं भी लूंगा मैराथन, जैसा मैंने आप लोगों से वादा किया है, है ना। 3 घंटे की मैराथन मैं भी लूंगा, आप लोग चिंता नहीं करिए। 3 या 4 आवर्स की, है ना, उससे ज़्यादा थोड़ा पॉसिबल नहीं। हाँ, वाइट बोर्ड वगैरह अगर बोर्ड पे होता तो मैं छः, पाँच छः घंटे तो ले सकता था, बट 3 से 4 घंटे की मैं अवश्य लूँगा। यहाँ पर जब बात करते हैं दोस्तों, पानी, पीने के पानी का जो मतलब कीटाणुनाशक, अ, अ, के रूप में यूज़ करता है जिस गैस का, उसका नाम है दोस्तों क्लोरीन, है ना। और क्लोरीन की जब बात करता है दोस्तों, इसकी खोज किसने करी है? सीले ने करी है। और इस क्लोरीन का ही यूज़ दोस्तों किसमें किया जाता है, तो आपको ये भी पता होगा, फूलों का रंग उड़ाने के लिए हम लोग क्लोरीन का यूज़ करते हैं। When we talk about fluorine, fluorine दोस्तों क्या करता है, हमारे दांतों को प्रोटेक्ट करता है, टीथ को प्रोटेक्ट करता है। कौन? फ्लोरीन। फ्लोरीन की कमी हो जाती है तो इससे एक बीमारी होती है, डेंटल कैरीज नामक बीमारी होती है। और याद रखिएगा, फ्लोरीन की अगर अधिकता होती है तो उससे आपकी फ्लोरोसिस नामक बीमारी होती है, ठीक है। और टीथ की जब बात करता है दोस्तों, टीथ की जो स्टडी है ना, उसे हम लोग क्या कहते हैं, ओडोंटोलॉजी कहते हैं। इस चीज़ को भी आपने याद रखना है। जब बात करते हैं दोस्तों इंसेक्ट्स, इंसेक्ट्स यानी जो कीटाणु होते हैं इनका, या कीट जो होते हैं, इसकी स्टडी को दोस्तों क्या कहते हैं, एंटोमोलॉजी कहा जाता है। इसे भी आपको याद रखना है, ठीक है। अच्छा, 24 घंटे की मैराथन, अच्छा ये तो थोड़ा संभव नहीं है, है ना। हाँ, 3 to 4 hours it is possible, और मैं वो करवाऊंगा आपको। चलिए तो बात करता है दोस्तों इसके बाद अगले प्रश्न की। हम लोग अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन के ऊपर, consider the following oxides of hydrogen, oxides of nitrogen, oxides of sulphur, which one of the following cause causes acid rain. यानी कि हाइड्रोजन के ऑक्साइड, नाइट्रोजन के ऑक्साइड, सल्फर के ऑक्साइड, तीन ऑक्साइड हैं। अब आपसे पूछा जा रहा है इसमें कौन सा अम्ल वर्षा के लिए जिम्मेदार होता है। ध्यान से सवाल को पढ़िए और इसका आप लोग जवाब दीजिए।
नहीं, कल परसों तो संभव नहीं है आ, आ, योगेश जी, लास्ट वीक में मैं ज़रूर लूँगा, है ना, जैन के लास्ट वीक में I will definitely take three to four hour marathon class. चलिए हम लोग जब बात करते हैं इस सवाल का आप लोग जवाब दीजिए। काफ़ी बच्चे यहाँ पर सी जवाब दे रहे हैं, कुछ बच्चे डी भी जवाब दे रहे हैं। और सेशन को आप लोग शेयर भी करिए, है ना, जो भी बच्चे देख रहे हैं सभी बच्चे सेशन को शेयर भी करें। दोस्तों हम लोगों ने पढ़ा है एसिड रेन के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन होता है, सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड। यानी कि दोस्तों SO2 और NO2, यानी कि ये क्या है, ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन है, ये क्या है, ऑक्साइड्स ऑफ सल्फर है। यानी कि ये और ये दोनों ही दोस्तों रिस्पॉन्सिबल होता है किसके लिए, एसिड रेन के लिए। और acid rain is responsible for stone cancer. Stone cancer के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन होता है, एसिड रेन। इस चीज़ को आपको याद रखना है। इसी के कारण जो मॉन्यूमेंट्स होते हैं, मॉन्यूमेंट्स का जो कलर जो दोस्तों बदरंग हो जाता है वो इसी एसिड रेन के कारण, अम्ल वर्षा के कारण हो जाता है। इस चीज़ को भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो इस प्रकार जो इसका सही उत्तर होगा वो क्या होगा, option C two and three is the correct answer, ठीक है। चलें इसके आगे, यहाँ तक किसी को कोई समस्या हो तो आप लोग बताएंगे, है ना। गुड इवनिंग रवि कुमार जी। चलिए नेक्स्ट मुद्दे पर हम लोग मूव करते हैं, अगले मुद्दे पर चलते हैं। अगला मुद्दा, अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा। Defect of colour blindness can be remedies, remedied by the use of dash के उपयोग से रंग अंधापन यानी वर्णांधता के दोष को दूर किया जा सकता है। कॉन्केव लेंस का यूज कर, कन्वेक्स लेंस का यूज कर, सिलेंड्रिकल लेंस का यूज कर, या फिर नन ऑफ द अबव, यानी कि इनमें से कोई नहीं, किसी का यूज करके नहीं कर सकते। जवाब दीजिएगा इसका। कलर ब्लाइंडनेस आपको पता होगा कलर ब्लाइंडनेस के बारे में। बिल्कुल कंचन जी, कृत्रिम वर्षा के लिए सिल्वर आयोडाइड का यूज होता है, बहुत बढ़िया। वोट के इंक के लिए सिल्वर नाइट्रेट का, फोटोग्राफी के लिए सिल्वर ब्रोमाइड का और फोटोक्रोमेटिक ग्लास के लिए सिल्वर क्लोराइड का यूज करते हैं, या जिसे हम लोग ऑर्न सिल्वर ही कहते हैं, ठीक है। क्लास का टाइम मधु शर्मा जी नौ बजे होता है रात में। पूजा वाटचीत जी, अरे वाह, आप इतने दिन के बाद नज़र आ रही हैं। मैं यहाँ पर पढ़ाता हूँ पिछले आ, मतलब सिक्स मंथ से, आई थिंक ज़्यादा ही हो गया होगा, हाँ ऑलमोस्ट सिक्स मंथ हो गया होगा, है ना। नाम से सर्च कर लिया कीजिए जब भी नहीं मिलूँ तो। याद रखिएगा, जब कलर ब्लाइंडनेस की बात करता है दोस्तों, हमारे रॉड के अंदर जो हमारा रेटिना होता है उसमें एक सेल होता है कॉन, और इस कॉन सेल की जब कमी हो जाती है, कॉन यानी कॉन का मतलब है जो कि कॉडोप्सिन सेल से मिलकर बना होता है, इसकी जब कमी होती है तो उससे होता है कलर ब्लाइंडनेस। कलर ब्लाइंडनेस के लिए एक टेस्ट होता है ईसीआर टेस्ट, है ना। कौन सा टेस्ट होता है, ईसीआर टेस्ट। और जब कलर ब्लाइंडनेस की बात करते हैं दोस्तों, एक प्रकार का जेनेटिक डिजीज है, इसमें रेड और ग्रीन कलर को देखने में क्या होती है, प्रॉब्लम होती है। जब बात करता है दोस्तों हम लोग कलर ब्लाइंडनेस की, इसे ठीक करने का कोई उपाय नहीं है क्योंकि यह बीमारी ठीक हो ही नहीं सकती, ठीक है।
तो इसका जो सही उत्तर है ना वो क्या है, none of the above is the right answer, D जो इसका सही उत्तर है। कॉन्केव लेंस की बात करते हैं तो दोस्तों मायोपिया नामक एक बीमारी है। मायोपिया या जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, निकट दृष्टि दोष, जिसमें कि दूर की वस्तु साफ नहीं दिखती, उसमें दोस्तों यूज करते हैं किसका, कॉन्केव लेंस का। कॉन्वेक्स लेंस की बात करते हैं दोस्तों हाइपरमेट्रोपिया। हाइपरमेट्रोपिया नाम सुना होगा आप लोगों ने, इसे कहते हैं दूरदृष्टि दोष, लेकिन इसमें निकट की वस्तु साफ नहीं दिखती, उसमें हम लोग किसका यूज करते हैं, कॉन्वेक्स लेंस का यूज करते हैं। हमारे आई में भी कौन सा लेंस यूज होता है, कॉन्वेक्स लेंस यूज होता है। इस चीज को भी आपने याद रखना है। इस प्रकार जो इसका सही उत्तर है दोस्तों वो है option D is the right answer. ठीक है, चलिए ऐप पर तीन बजे होती है मधु शर्मा जी, है ना, थ्री पी एम पर होती है ऐप पर क्लास, तो वहां पर भी आप देख सकते हैं। सेशन को सभी बच्चे लाइक भी करें, जितने भी बच्चे देख रहे हैं ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए और सेशन को आप लोग शेयर भी इसी प्रकार करते रहिए। चलिए हम लोग बताइए सुमित जी क्या क्वेश्चन है आपका? अच्छा, पार्शियल कलर ब्लाइंडनेस है, ओके। मायोपिया कुछ बच्चों को है यहाँ पर, कुछ बच्चों को हाइपरमेट्रोपिया है, बहुत बढ़िया। चलिए एक एसिड बेस साल्ट का टॉपिक रिवाइज करवा दीजिए, बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं उससे और उसमें डाउट भी बहुत है। ठीक है पूजा बातचीत जी, एसिड बेस साल्ट का क्वेश्चन करवा देते हैं मंडे को। मंडे को एसिड बेस साल्ट से रिलेटेड जितने भी सवाल हैं सारे सवाल करवा दिए जाएंगे, आप बिल्कुल भी चिंता नहीं करिए, ठीक है। हाँ, एक क्वेश्चन शर्मिष्ठा जी के तरफ से पूछिए आप, दो क्वेश्चन बोल रही हैं पूछने के लिए। Mani Maurya ji, previous year question discuss already मैं करवा चुका हूं, अगर आप लोग कहेंगे तो मैं फिर से प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को डिस्कस करवा दूंगा। ऑलरेडी इस चैनल पर प्लेलिस्ट है, आप उसमें जाकर देखिए, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन ऑलरेडी मैंने डिस्कस कराए हुए हैं, फिर भी आप लोगों का है कहना तो मैं करवा दूंगा, ठीक है। चलिए अगले सवाल पर चलते हैं। Radio activity is measured by, radio activity को मेजर किया जाता है किससे? गीगर म्यूलर काउंटर से, पोलरीमीटर से, कैलोरीमीटर से या कोलोरीमीटर से? क्या इसका सही उत्तर है आपको बताना है। अच्छा, ऑक्सीजन का ऑक्सीडेशन नंबर लिखिए, उसमें के का ऑक्सीडेशन नंबर लिखिए और उसके बाद टोटल को जोड़ के एम एन का एक्स मान लीजिए, उसको जीरो के बराबर कर दीजिए। सुमित जी आपका आ जाएगा, ठीक है। ऑक्सीजन का ऑक्सीडेशन नंबर आपको पता होगा और पोटेशियम का भी पता होगा, उसे आप करके निकाल लीजिए, आ जाएगा। और रूही शर्मा जी ये भी मैं करवा देता हूँ नेक्स्ट वीक में, ठीक है, याद बस दिला दीजिएगा, मैं करवा दूंगा।
अच्छा, प्लेलिस्ट नहीं चलती है, कोई नहीं, मैं आ, करवा दूंगा प्रीवियस ईयर भी, आप लोग टेंशन नहीं लें, फिर से मैं करवा दूंगा, ठीक है। चलिए अगले मुद्दे पर चलते हैं। अच्छा, मॉक को स्टार्ट ही रखें क्या? हाँ बताइए, तो मॉक की संख्या क्या 50 से 100 कर दिया जाए? हाँ ठीक है मनी जी, मैं फिर से करवा देता हूँ सारे क्वेश्चंस को। अरे देखो, के एम एन ओ फोर है, इसका ऑक्सीडेशन नंबर एम एन का निकालना है, तो ऑक्सीजन का कितना होता है? माइनस टू, है ना। के का क्या हो जाएगा? के का हो जाएगा प्लस वन, है ना। इसका ऑक्सीडेशन नंबर आप इसे पुट कर लो ना, वन प्लस एम एन का मान लो एक्स, और ये क्या minus two into four is equal to zero कर लो, तो कितना हो जाएगा? टू इंटू फोर, यानी कि एम एन का क्या हो जाएगा? सेवन हो जाना चाहिए आई थिंक, आप चेक कर लीजिएगा, सेवन है, ठीक है। चलिए अगले मुद्दे पर चलते हैं हम लोग। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों रेडियो एक्टिविटी। रेडियो एक्टिविटी की जब बात करते हैं तो रेडियो एक्टिविटी का खोज किसने किया था? हेनरी बैक्वेरल ने किया था, और इसे मेजर करता है दोस्तों किससे? GM counter, Geiger Muller counter से मेजर किया जाता है। तो सही उत्तर है इसका ऑप्शन ए। कैलोरीमीटर से हम लोग क्या भी मेजर करते हैं दोस्तों? इससे हम लोग हीट को मेजर करते हैं, याद रखिएगा, उष्मा को मेजर किया जाता है कैलोरीमीटर से, ठीक है। अच्छा, सिल्वर जुबली है आज, और मतलब हंड्रेड होता है तो क्या बोलते हैं उसको हम लोग? बिल्कुल अवेलेबल है Sandeep Rawat ji, hydrocarbon by Gyan Prakash से आप सर्च कर लीजिए, बिल्कुल मिलेगा। दो तीन लेक्चर है, काफ़ी सारे लेक्चर हैं, है ना। अच्छा, मॉक ही बढ़ा दिया जाए, जैसा आप लोग कहेंगे, मॉक अगर बढ़ाने कहेंगे तो मॉक बढ़ा देंगे, ठीक है ना। डिस्कस करेंगे इस मुद्दे पर हम लोग, कल डिस्कशन होगा। The function of heavy water in a nuclear reactor is to, जो हैवी वाटर होता है उसका न्यूक्लियर रिएक्टर में क्या फंक्शन होता है? न्यूट्रॉन की स्पीड को स्लो डाउन कर देना, न्यूट्रॉन की स्पीड को बढ़ा देना, रिएक्टर को कूल करना या न्यूक्लियर रिएक्शन को रोक देना। जो भारी जल होता है उसका क्या कार्य होता है यह आपको बताना है। अच्छा, बच्चों के डिमांड आ रहे हैं अलग अलग, है ना। नाम है मेरा आकाश जी, Gyanprakash Jha, है ना। जब हम लोग बात करते हैं दोस्तों इस सवाल की, जो हैवी वाटर है, हैवी वाटर का सबसे पहले तो मतलब ही याद रखिएगा ड्यूटेरियम ऑक्साइड होता है।
जिसका निर्माण किसने किया था? H C Urey. H C Urey ने इसका निर्माण किया था और इसका यूज एज ए मॉडरेटर करते हैं। कहाँ पर? न्यूक्लियर रिएक्टर में। और मॉडरेटर का काम क्या होता है भैया? ये न्यूट्रॉन जो होता है ना, न्यूट्रॉन जब आपका परमाणु रिएक्टर में, न्यूक्लियर रिएक्टर में जब आपका न्यूक्लियर फ्यूजन हो रहा होता है, आप लोगों को ये तो पता है ना कि जो न्यूक्लियर रिएक्टर है उसमें न्यूक्लियर फ्यूजन यानी नाभिकीय विखंडन होता है। और कैसा नाभिकीय विखंडन होता है? कंट्रोल्ड न्यूक्लियर फ्यूजन होता है। कंट्रोल्ड न्यूक्लियर फ्यूजन को करने के लिए हम लोग क्या यहाँ पर कंट्रोल रड का प्रयोग करते हैं। कंट्रोल रड में दोस्तों यूज किसका किया जाता है? बोरॉन और कैडमियम के छड़ों का प्रयोग करते हैं, ये भी आप लोग जानते होंगे। और ये कंट्रोल रड क्या करते हैं, जो भी न्यूट्रॉन स्लो डाउन न्यूट्रॉन होते हैं उसे एब्जॉर्ब कर लेते हैं, लेकिन न्यूट्रॉन की स्पीड को स्लो करने का काम कौन करता है? ये करता है दोस्तों ग्रेफाइट करता है, हैवी वाटर करता है, ये सभी न्यूट्रॉन की स्पीड को स्लो डाउन कर देते हैं। हमारे देश का पहला जो एटॉमिक रिएक्टर या न्यूक्लियर रिएक्टर था दोस्तों उसका नाम था अप्सरा। और याद रखिएगा न्यूट्रॉन की खोज करने वाला कौन है? न्यूट्रॉन की खोज, न्यूट्रॉन इसकी खोज करने वाला है दोस्तों जेम्स चैडविक। इस चीज़ को भी आपने याद रखना है। तो इसका सही उत्तर क्या है? Its correct answer is option A, slow down the speed of neutron. ठीक है, यहाँ तक किसी को कोई समस्या हो, परेशानी हो तो आप लोग बता सकते हैं। और इसी तरह सेशन को आप लोग दोस्तों शेयर भी करिए, लाइक भी करें सभी बच्चे, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा। हम लोग बात करते हैं, अच्छा मैं खुद कहाँ से पढ़ता हूँ आकाश जी, देखिए मैं तो कई सारी किताबें पढ़ता हूँ, है ना, मतलब आ, कह सकते हैं कि एक तो सबसे बेसिक तो एनसीईआरटी है, एनसीईआरटी के बाद और भी कई सारी किताबें हैं, है ना, मतलब लगभग दस पंद्रह से ज़्यादा किताबें मतलब पढ़ी है मैंने, सिर्फ और सिर्फ साइंस की, उसमें भी वो भी competitive exams की किताबें जो होती है वो। खैर अगले मुद्दे पर चलते हैं। अगला मुद्दा, chirology is the study of, chirology किसकी स्टडी को कहते हैं? हैंड्स, फीट, कॉमेट्स या स्कल, यानी कि हाथ के, पैर की, कॉमेट्स की, या फिर जो आपका स्कल होता है, खोपड़ी होता है, उसकी स्टडी को, किसकी स्टडी को हम लोग कायरोलॉजी कहते हैं, ये आपको बताना है। सुमित जी, घूमना फिरना और मेरा एक है आ, मतलब वेब सीरीज़ वगैरह में कभी-कभी समय मिलता है तो देखता हूँ, है ना। एक तो ट्रैवलिंग है, दूसरा वेब सीरीज़ वगैरह देख लेता हूँ कभी कभार, वो जब टाइम मिलता है तब, ऐसे समय का जनरली अभाव ही होता है। कायरोलॉजी की जब बात करते हैं तो कायरोलॉजी का दोस्तों जो स्टडी है, हैंड्स की स्टडी, हाथ की स्टडी को क्या कहते हैं हम लोग? कायरोलॉजी कहते हैं। इस चीज़ को आपने याद रखना है। तो इसका सही उत्तर है option A is the right answer. ठीक है, चलिए, अच्छा अब बहुत बढ़िया, थैंक यू। चलिए देखिए, जो भी मैंने कराया है ना आपको, मतलब जो भी मैं सब्जेक्ट कराया है, जो भी चाहे हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स या जो भी करवाया है, पूरा मैं एनालिसिस करता हूँ। उसके पहले देखता हूँ पेपर में किस प्रकार के सवाल पूछे जाते हैं अलग अलग। वो आप अप टू मैं बोल रहा बोलता हूँ ना कि यूपीएससी को आप छोड़ दीजिए सिर्फ, तो बाकी जितने भी वनडे एग्जाम होते हैं, सीडीएस का एग्जाम हो, एनडीए का हो, पीसीएस का एग्जाम हो, कोई भी आप एग्जाम उससे दे सकते हैं। लगभग आप आराम से देखेंगे कि कोई भी आप वनडे एग्जाम देते हैं तो 80% 90% के आसपास सवाल आपके नोट्स के इर्द गिर्द ही रहेंगे। और जहाँ तक मैं साइंस, पॉलिटी इस दोनों सब्जेक्ट की बात करूँ तो 100% के क्वेश्चन आपके नोट्स से ही रहेंगे, उससे बाहर नहीं रहेंगे। हिस्ट्री में भी ऑलमोस्ट आपका 100% के 90 से अबव क्वेश्चन आपका नोट से होगा। ज्योग्राफी थोड़ा मैंने शॉर्टकट, मतलब ज़्यादा उतना डीप में मैंने नहीं कराया है जितना डीप में जाना चाहिए था, वो मैंने वनडे एग्जाम के लिहाज से आपको करवा दिया है, ठीक है। चलिए खैर हम लोग बात करते हैं, अगले मुद्दे पर चलते हैं। अगला मुद्दा, when TEL is added to petrol, जब टेट्रा इथाइल लेड को हम लोग पेट्रोल में ऐड करते हैं तो क्या होता है? It increase the BP of petrol, increases the anti knocking rating, decreases the BP of petrol, या फिर decrease the anti knocking rating. क्या होता है इसका आप लोग जवाब दीजिएगा। आकाश जी, बीपीएससी का इंटरव्यू था वो, है ना, ठीक है। योगेश जी, वो नोट्स कहाँ मिलेगा? तो वो तो लेक्चर से पढ़ के खुद ही बनाना पड़ेगा ना, ठीक है। कुमार चंदन जी, कंचन वर्मा जी, वो नोट्स आपको लेक्चर देख के खुद से प्रिपेयर करना पड़ेगा, या फिर आई थिंक किसी बच्चे के पास अवेलेबल हो तो बच्चे से आप ले सकते हैं, बच्चों के पास अवेलेबल होगा नोट। और हम लोग जब बात करते हैं दोस्तों, जो पेट्रोल होता है, पेट्रोल में जो टेट्रा इथाइल लेड अगर मिलाया जाता है तो वो क्या करता है, नॉक एंटी नॉकिंग रेटिंग को क्या करता है, इंक्रीज करता है, यानी कि as a anti knocking agent की तरह काम करता है। तो बी इसका सही उत्तर है। कई बच्चे यहाँ पर डी बता रहे हैं, जो कि सवालों को जो कि सवालों को समझ नहीं पा रहे हैं वो बच्चे डी जवाब दे रहे हैं, लेकिन याद रखिएगा वो एंटी नॉकिंग एजेंट का काम करता है टीएल, तो वो क्या करेगा, इंक्रीज करता है एंटी नॉकिंग रेटिंग को। पेट्रोल को ही दोस्तों हम लोग ऑक्टेन भी कहते हैं, और पेट्रोल की जो गुणवत्ता है, क्वालिटी है, वो मेजर की जाती है किसमें, that is measured in octane number, है ना। किसमें मेजर करते हैं, ऑक्टेन नंबर में मेजर करते हैं। कहता है ना कभी कभी जब आप लोग पेट्रोल डलवाने जाते होंगे, जो कार या बाइक वगैरह चलाते होंगे उनको पता होगा, वो जब नॉर्मली जब बिहार में जाते हैं पेट्रोल <laughs> डलवाने के लिए, हम लोग जैसे कभी कभी पेट्रोल डलवाने जाते हैं, पेट्रोल जब डालता है, पेट्रोल डालने के बाद जो पेट्रोल वाला कहता है सर माइलेज डाल दें क्या इसमें, माइलेज का मतलब ही होता है टीएल डालना, टेट्रा इथाइल लेड होता है, है ना। यानी वो क्या करता है, इंजन के लाइफ को क्या कर देता है, इंक्रीज कर देता है, थोड़ा माइलेज को क्या कर देता है, इंक्रीज कर देता है, है ना।
चलिए अगले मुद्दे पर चलते हैं हम लोग। अगला मुद्दा, अगला सवाल, अगला प्रश्न आपके स्क्रीन के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, Which fungus is known as green mould? किस फंगस को ग्रीन मोल्ड कहा जाता है यह आपको बताना है। एस्परगिलस को कहते हैं, सैकेरोमाइसिस को कहते हैं, म्यूकस को कहते हैं या पेनिसिलियम को कहते हैं। जवाब दीजिएगा, ठीक है। और सेशन को दोस्तों आप लोग इसी तरह शेयर भी करिए सभी बच्चे, ठीक है ना। Kanchan Verma ji, explain how to motor work with fuel. ये तो देखिए, ये सिविल इंजीनियर, ये तो मैकेनिकल इंजीनियर इंजीनियरिंग वाला चीज़ है, ये तो कोई मैकेनिकल इंजीनियर ही आपको बता सकता है, है ना, ठीक है। हम लोग बात करते हैं जब दोस्तों ग्रीन मोल्ड, ग्रीन मोल्ड दोस्तों कहा जाता है किसे? ये कहा जाता है पेनिसिलियम को। और याद रखिएगा इसी पेनिसिलियम नोटेटम नामक उससे पेनिसिलिन का टीका भी बनाया जाता है, पेनिसिलियम नोटेटम नामक फंगाई से। और पेनिसिलिन का जो टीका है दोस्तों ये पहला एंटीबायोटिक था, फर्स्ट एंटीबायोटिक था, जिसका निर्माण किसने किया था दोस्तों आप लोगों को पता होगा, उस, उनका नाम अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, ठीक है। तो इसका सही उत्तर क्या है? It's correct answer is option D, ठीक है। फंजाई की बात करते हैं तो फंजाई की स्टडी को दोस्तों माइकोलॉजी कहते हैं। और फंजाई की बात करते हैं तो उसका सेल वॉल काइटिन का बना होता है और वो अपने फूड को स्टोर करता है इन फॉर्म ऑफ ग्लाइकोजन। तो इतना आपको याद रखना है, ठीक है। हाँ ठीक है चंदन जी, मैंने सुन लिया है आपके, उसको देख लिया है कमेंट को। चलिए यहाँ तक किसी को कोई समस्या हो तो बताइए, ठीक है। और सेशन को इसी तरह आप लोग शेयर भी करते रहिए। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट मुद्दे पर चलते हैं हम लोग, अगले मुद्दे की तरफ चलते हैं। अगला मुद्दा, MDT is used for disease. कल ही मैंने बताया था आपको एमडीटी के बारे में कि एमडीटी का यूज जो है किस बीमारी के लिए होता है। ट्यूबरक्लोसिस, लेप्रोसी, डिप्थीरिया या फिर आ, पोलियो, ठीक है। इसका आप लोग उत्तर दीजिएगा, क्या इसका सही उत्तर होगा? एमडीटी का यूज किस बीमारी के लिए करते हैं? अच्छा, एटम बम में रिलीज कैसे होता है एनर्जी? एटम बम में होता है न्यूक्लियर फिजन, है ना, न्यूक्लियर फिजन होता है। न्यूक्लियर फिजन यानी नाभिकीय विखंडन होता है, इसी के द्वारा आपका एटम बम में क्या होता है, एक्सप्लोजन होता है, ठीक है। और यहाँ पर अनकंट्रोल्ड यानी कि अनियंत्रित नाभिकीय विखंडन होता है, याद रखेंगे, ठीक है। अब बात करता है दोस्तों जब हम लोग इस सवाल की, तो याद रखिएगा एमडीटी, एमडीटी का मतलब होता है मल्टी ड्रग ट्रीटमेंट। क्या होता है इसका मतलब? मल्टी ड्रग ट्रीटमेंट होता है। और आप लोगों को पता होगा कि जो मल्टी ड्रग ट्रीटमेंट है एमडीटी का यूज किसमें करते हैं? लैप्रोसी नामक रोग में करते हैं। सही उत्तर है इसका ऑप्शन बी। ट्यूबरक्लोसिस में दोस्तों यूज करता है डॉट डायरेक्टली ऑब्जर्व ट्रीटमेंट का, और इसमें यूज करता है एक टीका जिसे हम लोग बोलते हैं बीसीजी। बीसीजी का टीका यानी कि बैसिलस कैलामेट ग्यूरिन। और ये बीसीजी का टीका यूरिन कालमेंट ने खोजा, ये भी याद रखिएगा। डिप्थीरिया नामक जो बीमारी है बैक्टीरिया के कारण होती है, जिसमें हमारा थ्रोट यानी कि गला प्रभावित होता है। पोलियो की बात करते हैं, it is a viral disease which is caused by a virus, name जिसका है एंटेरोवायरस। और पोलियो का टीका दोस्तों किसने डेवलप किया है, तो आपको पता होना चाहिए जॉनस ईसाक ने डेवलप किया है। पोलियो डे कब मनाते हैं दोस्तों, तो ये मनाया जाता है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अक्टूबर को। हमारा आप लोगों से प्रश्न है कि हैंसन डिजीज किसे कहा जाता है, कमेंट में बताइएगा। Which disease is called Hansen disease, Hansen disease किसे कहा जाता है ये आपको बताना है। तो जवाब दीजिए इसका सभी लोग, हैंसन डिजीज हम लोग किसे कहते हैं। फिर हम लोग चलेंगे अगले सवाल पर, अगले मुद्दे पर। हाँ जी बताओ, अभी तक किसी का जवाब नहीं आया। इतना डिजीज पढ़ा दिया आप लोगों को, है ना, मतलब कि आधा डॉक्टर तो बन ही गए हैं आप लोग, फिर भी नहीं बता पा रहे हैं हैंसन डिजीज किसे कहते हैं। कई बच्चे लेप्रोसी बता रहे थे, भैया लेप्रोसी को ही क्या कहते हैं, हैंसन डिजीज कहते हैं, हैंसन का रोग कहते हैं, है ना। अगले सवाल पर चलते हैं। अगला सवाल, विच पॉल्यूटेंट में लेड टू ब्लैकफुट डिजीज। जिसने भी कल का लेक्चर देखा होगा उसको इसका उत्तर पता होगा। कल हमने डिजीज पूरा पोस्टमार्टम करा था डिजीज का। मंडे को हम लोग पोस्टमार्टम करेंगे एसिड बेस्ड सॉल्ट का, ठीक है। तो मंडे को, अ, आप लोग जुड़ेंगे। एसिड बेस्ड सॉल्ट नहीं, मंडे को कुछ और होगा, आई थिंक सेल वगैरह कुछ होगा, है ना। लेकिन नेक्स्ट वीक में हम लोग एसिड बेस्ड सॉल्ट का भी पोस्टमार्टम करेंगे, ठीक है, टेंशन नहीं लेना है आपको। चलिए, जब हम लोग बात करते हैं दोस्तों ब्लैकफुट डिजीज, कैडमियम के बारे में पता है, इसका अधिक हो जाना कौन सा बीमारी है भैया, इटाई, इटाई सभी को पता होगा। मरकरी का अधिक हो जाना क्या होता है दोस्तों, मीना माता, है ना, याद रखिएगा। आर्सेनिक है, इसका अधिक हो जाना कौन सा बीमारी, ब्लैकफुट, यानी कि सही उत्तर है ऑप्शन सी। अब सवाल उठता है कि भाई साहब कॉपर जब अधिक हो जाएगा तो कौन सी बीमारी होगी, तो याद रखिएगा विल्सन नामक रोग होता है जब आपका कॉपर अधिक हो जाता है तो, यानी कि इसका जो सही उत्तर है that is option C. Nitrate की अधिकता होती है तो उससे होता है ब्लू बेबी सिंड्रोम। कौन सी बीमारी होती है, ब्लू बेबी सिंड्रोम नामक बीमारी होती है, इससे भी आपने याद रखना है, ठीक है, क्लियर है यहां तक। चलिए बात करेंगे इसके बाद हम लोग अगले सवाल की तरफ चलेंगे, अगले मुद्दे पर मूव करते हैं। यहाँ तक किसी को कोई समस्या परेशानी है तो आप लोग बता सकते हैं। नेक्स्ट सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा, if a lift is going up with acceleration, यहां पर लिखा गया है अगर कोई लिफ्ट कुछ त्वरण के साथ ऊपर की ओर जा रही है, then apparent weight of a body is, तो यानी बॉडी का जो अपरेंट वेट होगा वो क्या होगा, मोर और लेस देन ट्रू वेट, यानी वास्तविक वेट से वो मोर या ज्यादा, कम या ज्यादा होगा।
Equal to the true weight, वास्तविक वजन के बराबर होगा। जो आपका less than the true weight, true weight जो है उससे कम होगा, या more than the true weight, यानी जो ट्रू वेट है उससे क्या होगा, अधिक होगा। यानी कि जब लिफ्ट में आप लोग सभी बच्चे यहाँ पर लिफ्ट में तो चढ़े ही होंगे जरूर, और लिफ्ट जब ऊपर जाती है नीचे जाती है कुछ एक्सेलरेशन के साथ, तो आपको पता होगा कि क्या होता है लिफ्ट के अंदर। ठीक है, चलिए तो इसका आप लोग उत्तर दें। क्वेश्चन नंबर 11 आपके स्क्रीन के ऊपर है, इसका आप लोग जवाब दीजिए। तो देखिए, जब भी लिफ्ट आपकी कहाँ जाती है, जब भी लिफ्ट आपकी ऊपर जाती है तो लिफ्ट ऊपर जाने पर दोस्तों आपका जो टोटल वेट है वो क्या हो जाता है, M G plus M A हो जाता है। और जब लिफ्ट आपकी नीचे जाती है तो इफेक्टिव वेट जो हो जाता है, यानी इफेक्टिव वेट वो क्या हो जाता है दोस्तों, M G minus M A हो जाता है। यानी कि जब लिफ्ट नीचे जाती है तो हमारा अपरेंट वेट जो होता है या इफेक्टिव वेट जो होता है वो कम होता है, जबकि लिफ्ट ऊपर जा रही होती है तो हमारा जो अपरेंट या इफेक्टिव वेट होता है वो क्या हो जाता है दोस्तों, बढ़ जाता है। यानी कि सही उत्तर है इसका option D is the right answer. <coughs> चलिए तो मूव करते हैं अगले मुद्दे पर। सेशन को शेयर भी करते रहें आप लोग, लाइक भी करते रहिए सेशन को इसी प्रकार सभी बच्चे। और लिफ्ट की आ, खोज किसने करी है बता सकते हैं आप लोग? हु इन्वेंटेड लिफ्ट, लिफ्ट का आविष्कार किसने किया? देखते हैं किनका किनका सही जवाब आता है। लिफ्ट का आविष्कार किसने किया बताइए। और वेट की जब बात करता है दोस्तों तो वेट का जो आपका एसआई यूनिट होता है वो क्या होता है, दैट इज न्यूटन। वेट का एसआई यूनिट क्या होता है, न्यूटन होता है। संदीप रावत जी, वेट जो है ये आपका एमजी है और ये किसका, लिफ्ट का वेट है एमए। ठीक है, नवीन विश्व चलिए याद रखिएगा ओटिस, लिफ्ट का आविष्कार किसने किया था दोस्तों, ओटिस ने किया था, याद रखेंगे। अगले मुद्दे पर चलते हैं। अगला मुद्दा, अगला सवाल, अगला प्रश्न आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा। Bacteria do not need sunlight to grow because, यानी जो जीवाणु है उसे बढ़ने के लिए, ग्रो करने के लिए सनलाइट की आवश्यकता नहीं होती, ऐसा क्यों? They prepare their food without the help of the sunlight, यानी कि वो बिना सनलाइट के, सनलाइट की अनुपस्थिति में भी वो अपना खाना बना लेते हैं। They use other kinds of light for their food synthesis, वो दूसरे प्रकार के लाइट का यूज करते हैं अपने फूड को सिंथेसिस करने के लिए। They lack chlorophyll and so they are incapable of making their own food, यानी कि वो क्लोरोफिल उनमें नहीं होता है तो इसलिए वो अपना फूड बना ही नहीं सकते। या दे हेट सनलाइट, वो सनलाइट से उनको क्या है, नफरत है। इसका क्या सही उत्तर है आपको बताना है। ठीक है, तो इसका आप लोग जवाब दीजिएगा, क्या सही जवाब है।
अच्छा, they lack chlorophyll and so they are incapable of making their own food. अच्छा, बहुत बढ़िया। तो चलिए, जो बैक्टीरिया की जब बात करते हैं दोस्तों, तो बैक्टीरिया किसके कन-, अंदर आता है बता सकते हैं आप लोग? बैक्टीरिया किस कैटेगरी में आता है? ये ऑटोट्रॉप है या हेटरोट्रॉप है, है ना? तो बैक्टीरिया क्या है दोस्तों? हेटरोट्रॉप है। और हेटरोट्रॉप है तो दोस्तों उसमें क्या होगा? क्लोरोफिल होगा? नहीं होगा। और क्लोरोफिल नहीं होगा तो ये अपना खाना बनाएगा ही नहीं, है ना। और हेटरोट्रॉप में भी ये क्या होता है दोस्तों? ये होता है पैरासिटिक। जैसे कुछ बैक्टीरिया हमारे शरीर में भी होता है, जैसे एग्जाम्पल है क्या, ई कोलाई बैक्टीरिया कहाँ पर होता है भाई साहब? ये कोलोन में होता है। तो यानी कि इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? Option C is the correct answer, है कि नहीं बताइए? हाँ जी बताइए, किसी को समस्या यहां तक है तो बता सकते हैं। चलिए अगले मुद्दे पर चलते हैं, है ना। तो इसका सही उत्तर क्या है? Option C is the right answer. ठीक, नेक्स्ट सवाल पर चलते हैं हम लोग। अगला सवाल, अगला प्रश्न आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा। इसका सही उत्तर ये, अ, ए नहीं है बल्कि सी है, यहाँ पर गलत वो रंग गया है, है ना। सी जो है इसका सही उत्तर है। अगले सवाल पर चलते हैं। अगला सवाल, in the eye donation which part of the eye is transplanted from the donor. यानी जो आंख का जब, अ, ट्रांसप्लांटेशन होता है, जैसे आज देखिए ट्रा-, सवाल पूछा गया था हार्ट का पहला हार्ट ट्रांसप्लांटेशन किसने किया था, है ना। तो दोस्तों यहाँ पर सवाल पूछा गया है आई ट्रांसप्लांटेशन जो होता है उसमें आंख के किस हिस्से का मतलब यूज किया जाता है, ये आपको बताना है। तो इसका आप लोग उत्तर दीजिएगा, क्या सही उत्तर है। ठीक है, सभी लोग इसका जवाब दें, देखते हैं। चलिए, और इसी तरह सेशन को आप लोग शेयर भी करिए, लाइक भी करिए। आई की स्टडी को दोस्तों ऑप्थेल्मोलॉजी कहते हैं, ये तो आपको पता है, ठीक है। आई की जब बात करते हैं, आई का जो दोस्तों आपका ट्रांसप्लांटेशन होता है उसमें जिस पार्ट का यूज होता है उसे हम लोग बोलते हैं कॉर्निया। लेंस में जब दोस्तों प्रॉब्लम होता है आई में ना, तो उससे एक बीमारी होती है जिसे हम लोग बोलते हैं कैटरेक्ट। कैटरेक्ट यानी जिसे हम लोग मोतियाबिंद कहते हैं, जिसमें लेंस पर डस्ट जम जाता है। हमारे आई में जो लेंस होता है वो है कॉन्वेक्स। रेटिना की बात जब करते हैं दोस्तों, रेटिना की जब बात करते हैं तो आपका रेटिना पर क्या होता है, इमेज फॉर्म होता है। लेकिन रेटिना पर जो इमेज बनता है ना वो कैसा बनता है, रियल। एंड कैसा इमेज बनता है, इन्वर्टेड इमेज बनता है। इस चीज को भी आपने याद रखना। तो सही उत्तर इसका क्या है, cornea is the right answer. ठीक है, क्लियर है यहां तक सभी को?
अच्छा ठीक है, चलिए ठीक है, मैं बता दूंगा शिवम तिवारी जी लास्ट में, चिंता मत करिए। शिवम तिवारी जी ने मुझे एक सवाल भेजा है, ठीक है, तो इस सवाल को मैं बता दूंगा अभी लास्ट में, ठीक है। शिवम तिवारी जी चिंता मत करिए। एक शानदार न्यूमेरिकल भेजा है शिवम जी ने, लास्ट में मैं उस न्यूमेरिकल को कराऊंगा, ठीक है। अगले मुद्दे पर चलते हैं। अगला मुद्दा, अगला सवाल। A person having A B blood group can donate blood to a person having, यानी कि ए बी ब्लड ग्रुप वाला जो पर्सन है वो किस ब्लड ग्रुप वाले को ब्लड दे सकता है, है ना, डोनेट लिखा हुआ है, तो बताइएगा A B group, B group, O group, A group, बताइए, जवाब दीजिएगा इसका क्या सही उत्तर है। बहुत अच्छे कंचन यादव जी, बहुत बढ़िया। इसी तरह सेशन को शेयर भी करिए आप लोग, है ना, ज़्यादा से ज़्यादा सेशन को शेयर करें। तो दोस्तों ए बी जो है ये तो आपका यूनिवर्सल एक्सेप्टर है, है ना, और यूनिवर्सल एक्सेप्टर भी ए बी में कौन होता है तो आपको ये पता होना चाहिए, ए बी पॉजिटिव होता है, ठीक है ना। और जब बात करते हैं ए बी ब्लड ग्रुप वाले की ना, तो इसमें दोनों प्रकार के एंटीजन तो दोनों होते हैं, एंटीजन बोथ होते हैं, बोथ यानी कौन, एंटीजन ए और एंटीजन बी। लेकिन जब एंटीबॉडी की बात करते हैं भाई साहब, इसमें कोई भी एंटीबॉडी नहीं होता, नो एंटीबॉडी। और ओ ब्लड ग्रुप जो होता है ना, इसे क्या बोलता है, यूनिवर्सल डोनर कहते हैं, है ना, यूनिवर्सल डोनर, यानी कि यूनिवर्सल डोनर इसमें भी कौन सा ओ नेगेटिव होता है। और ओ वाले में क्या होता है, एंटीजन तो कोई नहीं, देयर इज नो एंटीजन, लेकिन एंटीबॉडी यहां पर क्या होता है, दोनों ही एंटीबॉडी होता है ओ वाले में। एंटीबॉडी यहां पर एंटीबॉडी ए, एंटीबॉडी बी दोनों होता है। और ए बी वाला ब्लड लेगा तो सबसे, लेकिन जब देने की बात होती है ना तो ये सिर्फ किसे देगा, ए बी वाले को ही ब्लड देता है, यानी कि इसका सही उत्तर है option A is the right answer. Study Mitra ji, तो आप मैखाने जाइए, यहाँ क्या कर रहे हैं, आपके लिए ये जगह नहीं है। अब बताइए आप लोग कि स्टडी मित्र जी हैं, इनकी गर्लफ्रेंड की आज शादी है और भाई साहब क्लास देख रहे हैं, हैं? अरे भाई बिहार से नहीं है ना आप, और बिहार से भी हैं तो बिहार में भी तो प्रबंध है ही होम डिलीवरी का, करवाइए, हैं? <laughs> चलिए खैर हम लोग आते हैं अपने सवाल पर, ठीक है। लोगों की देखिए कैसी कैसी समस्याएं हैं। संजय जी देखिए, आप भी समय से अपना कर लीजिए उपाय, नहीं तो आप भी किसी दिन आके कमेंट करेंगे कि सर हमारे आज मुन्ने की कहानी, मतलब शादी होने वाली। <laughs> चलिए अगले मुद्दे पर चलते हैं। अगला सवाल, अगला प्रश्न आपके स्क्रीन के ऊपर।
आ, ये रहा study of newly born up to the age of three month is called, यानी कि जो नए बेबी जो होते हैं जिनका तीन मंथ तक एज होता है उनकी स्टडी को क्या कहते हैं हम लोग, ये बताइए। ठीक है, नेमेटोलॉजी, नियोनेटोलॉजी, कोरोलॉजी या कॉन्कोलॉजी, इसका आप लोग जवाब दीजिए। संजय जी को साथ में लीजिए स्टडी मित्र जी, और जाके अपना आनंद लीजिए, है ना। अभी आपके लिए पढ़ाई लिखाई से थोड़ा दूर रहिए, अभी आप कुछ समझ में नहीं आएगा अभी आपको, है ना। अगले मुद्दे पर चलते हैं हम लोग। यहाँ पर जब बात करते हैं जो आपका याद रखेंगे न्यूली बॉर्न बेबी जो होता है उसकी स्टडी को क्या कहते हैं हम लोग, नियोनेटोलॉजी कहते हैं। क्यों? क्योंकि तीन मंथ तक के जो बच्चे होते हैं ना उसे कहते हैं नियोनेट। नियोनेट का हिंदी होता है भैया नवजात, ठीक है। तो सही उत्तर इसका क्या हो गया, इसका सही उत्तर हो गया ऑप्शन बी। किसी को कोई समस्या हो तो आप लोग बताइए। स्टडी मित्र जी ऐसा नहीं है, मजाक नहीं, मैंने आपके मतलब मन को थोड़ा हल्का करने के लिए किया है, है ना, कि आपका मन थोड़ा हल्का हो जाए, है ना। ऐसा मेरा कि कभी इंटेंशन नहीं होता कि किसी का मैं मजाक उड़ाऊं, है ना। चलिए चलिए खैर अगले मुद्दे पर चलते हैं। अगला मुद्दा, आप भी मेरे प्रिय छात्र हैं स्टडी मित्र जी, ऐसे कैसे मजाक उड़ा सकते हैं आपका, हैं। अगले मुद्दे पर चलते हैं हम लोग। अगला मुद्दा, अगला सवाल, अगला प्रश्न आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा। At which place is the pineal gland situated? Pineal gland जो है वो कहाँ पर सिचुएटेड है ये आपको बताना है। ब्रेन में, लीवर में, किडनी में या यूटेरस में। ठीक है, इसका आप लोग उत्तर दीजिएगा सभी लोग। हम्म, चलिए हम लोग बात करते हैं जब पीनियल ग्लैंड, ये दोस्तों क्या है, इसे हम लोग बोलते हैं क्या, biological clock of human body. इसे हम लोग third eye of human body भी कहते हैं, है ना। यूथ वॉइस जी, एनटीपीसी के लिए तो सुबह स-, नौ बजे चलता है क्लास, नाइन ए एम पर, और शाम में सेवन पी एम पर भी क्लास चलता है। दो दो क्लासेस चल रही हैं एनटीपीसी के लिए धमाकेदार। आप इसका आनंद क्यों नहीं लेते हैं?
है ना। जब हम लोग बात करते हैं यहाँ पर पीनियल ग्लैंड की, तो पीनियल ग्लैंड दोस्तों एक हार्मोन सिक्रेट करता है जिसका नाम है दोस्तों मेलाटोनिन। मेलाटोनिन हार्मोन की बात करते हैं तो ये दोस्तों इसे हम लोग रात या अंधेरे का हार्मोन कहते हैं। ये नींद के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है और ये कहाँ पर स्थित होता है दोस्तों? ब्रेन में, और ब्रेन में भी सबसे ऊपर स्थित होता है, ठीक है ना। हमारे शरीर में सबसे ऊपर जो स्थित ग्रंथि है वो पीनियल ग्रंथि ही है, इस चीज़ को याद रखिएगा। जब लीवर की बात करते हैं, लीवर खुद ही एक ग्रंथि है जो कि हमारे शरीर का सबसे बड़ा ग्रंथि है। और जब दोस्तों बात करते हैं हम लोग किडनी की, तो किडनी के बारे में याद रखिएगा, किडनी में याद रखेंगे किडनी के ऊपर एक ग्रंथि होती है जिसका नाम होता है एड्रीनल ग्लैंड, जिसके द्वारा एक हार्मोन सिक्रेट होता है एड्रीनलिन और एक हार्मोन सिक्रेट होता है नॉर एड्रीनलिन, या जिसे हम लोग एपिनेफ्रिन और नॉर एपिनेफ्रिन भी कहते हैं। ये दोनों हार्मोन जो होते हैं इसे सप्लीमेंट्री हार्मोन कहते हैं, इसे थ्री एफ हार्मोन कहते हैं, इसे फाइट या फ्लाइट हार्मोन कहते हैं, है ना। इन हार्मोन के ये नाम है। ये हमारे शरीर के अंदर ब्लड प्रेशर को, आपके रेस्पिरेशन रेट को, हार्ट बीट को, पल्स रेट को, इन सभी चीज़ों को क्या करते हैं, रेगुलेट करते हैं, नियंत्रित करते हैं, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों यूटरस में। हमारा प्रश्न है आपसे, यूटरस के अंदर याद रखिएगा दो टेम्पररी ग्लैंड डेवलप होता है, एक होता है प्लेसेंटा और दूसरा कौन सा होता है दोस्तों, आपको ये बताना है। जो दो टेम्पररी ग्लैंड डेवलप होते हैं उसमें तो एक तो प्लेसेंटा होता है और दूसरा कौन सा टेम्पररी ग्लैंड डेवलप होता है ये आपको बताना है, ठीक है। बहुत बढ़िया दिव्यांका विश्वकर्मा जी, तो फिर तो आप टेंथ में हैं तो आप तो एक्सपर्ट बन जाएंगी साइंस की, है ना। आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, साइंस के आप छक्के छुड़ा देंगे एग्जाम में जाने के बाद, ठीक है। जिस ब्लड ग्रुप में न्यूली बेबी को पीलिया हो जाता है, देखिए पीलिया होने का रीज़न क्या होता है ना, पीलिया में हमारे ब्लड के अंदर जो बिलीरुबिन और बिलिबरडाइन है ना, उसकी मात्रा बढ़ जाती है पीलिया के अंदर, ठीक है, तभी होता है आपका पीलिया, ठीक है। आ, किनका सवाल था ये? यूथ वाइज जी, क्विक रिवीजन के लिए नोट्स को रिवाइज कर लीजिए। कॉर्पस लूटियम, बहुत बढ़िया, प्लेसेंटा और दूसरा कौन सा होता है, कॉर्पस लूटियम होता है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। चलिए यहां तक किसी को कोई समस्या हो तो आप लोग बताएं, फिर हम लोग चलेंगे अगले मुद्दे के ऊपर। स्टडी मित्र जी, ये काम कायरों का होता है, ठीक है ना, जो आप बोल रहे हैं, है ना, ऐसा कभी नहीं करना चाहिए, ये कायरों का काम होता है, ठीक है ना। हाँ, हमेशा लड़िए चीज़ों से, है ना, और एक दिन आप मतलब चीज़ों से क्या कहते हैं, ये अप्स एंड डाउन्स लाइफ में आते रहता है, हर किसी की लाइफ में आता है ये, ठीक है, तो इससे घबराना नहीं है आपको, है ना, इससे लड़िए इन सब चीज़ों से। बहुत बढ़िया आकाश राज जी, देखिए बहुत अच्छा सलाह दिया है इन्होंने।
अर्चिता राय जी भी आज जुड़ी हुई हैं इतने दिनों के बाद, बहुत बढ़िया अर्चिता जी, आप तो मुझे लग रहा है कि आज स-, सात आठ महीने के बाद ही क्लास में जुड़ी हुई हैं, है ना। ज्योति राजपूत जी का भी सजेशन लीजिए। अगले मुद्दे पर चलते हैं। अगला मुद्दा, jaundice is a disease which affects, यानी कि पीलिया एक बीमारी है जो प्रभावित करता है किसे? हार्ट को, गॉल ब्लेडर को, लीवर को या स्प्लीन को, यानी हृदय, पित्ताशय, यकृत या प्लीहा। इसका आप लोग जवाब दीजिएगा। जॉन्डिस में हमारा कौन सा अंग प्रभावित होता है? और सेशन को शेयर भी करते रहिए, लाइक भी करते रहिए आप लोग जितने भी छात्र देख रहे हैं, बहुत बढ़िया। इसी तरह आप लोग सेशन को शेयर भी करते रहें। जब हम लोग बात करते हैं दोस्तों जॉन्डिस की, तो जॉन्डिस जो है याद रखिएगा, इसके अंदर अभी अभी बताया ब्लड में किसकी मात्रा बढ़ जाती है, बिलीरुबिन और बिलिवर्डाइन की मात्रा बढ़ जाती है, ठीक है, जिससे हम लोग क्या बोलते हैं, इसे हम लोग बोलते हैं बाइल पिगमेंट कहते हैं, है ना। इसकी मात्रा क्या होती है, इंक्रीज हो जाती है, जिसके कारण क्या होता है, जॉन्डिस होता है। और जॉन्डिस में जो हमारा अंग प्रभावित होता है वो कौन सा होता है, लीवर, यानी कि इसका सही उत्तर है option C is the right answer, ठीक है। और लीवर की स्टडी को क्या कहते हैं हम लोग, हेपेटोलॉजी कहते हैं। लीवर डे भैया कब मनाते हैं, 19 अप्रैल को मनाते हैं। इसके पहले 18 अप्रैल को क्या मनाते हैं, वर्ल्ड हेरिटेज डे, है ना। याद रखिएगा लीवर का रीजनरेशन पावर सबसे अधिक होता है। और लीवर की जब बात करते हैं तो इसे हम लोग chemical factory of human body, क्या बोलते हैं इसे, chemical factory of human body. यहीं पर बाइल जूस का निर्माण होता है, लेकिन बाइल जूस स्टोर कहां पर होता है, गॉल ब्लेडर में। गॉल ब्लेडर में याद रखिएगा स्टोन किसके कारण होता है, कैल्शियम ऑक्सलेट के कारण। और याद रखिएगा ऑक्सलेट से एक एसिड होता है ऑक्सैलिक एसिड, इसका यूज कहां पर होता है, कपड़ों पर इंक का दाग छुड़ाने में, जो पाया जाता है किसमें, टमाटर में, और किसमें पाया जाता है, पालक में। ये भी आप याद रखेंगे, ठीक है। इसका सही उत्तर है दोस्तों option C is the right answer. यहां तक किसी को कोई समस्या हो, परेशानी हो तो आप लोग बताना है आपको। अर्चिता जी, यही तो मैं, मैंने, मैं सबको अभी बोलता हूँ, बताइए आपको याद, आपको मतलब आप याद हैं कि नहीं है। यही मैं सभी बच्चों को बोलता हूँ कि मैं, मुझसे अगर कोई बच्चा काफ़ी पहले भी, कितने भी दिन पहले पढ़ा हो, मैं भूलता नहीं हूँ किसी को, मुझे एक एक नाम याद रहता है जो रेगुलर स्टूडेंट रहते हैं। अब ये ऐसा नहीं कि कोई बच्चा आज आया, एक दिन क्लास लिया, अब मैंने एक दिन उसका नाम देख लिया तो याद रहेगा, ऐसा नहीं। हाँ, जो कम से कम एक आध वीक, दस दिन, पंद्रह दिन क्लास में रहते हैं, फिर याद हो जाता है जिनका नाम, तो मैं भूलता नहीं हूँ उन्हें, ठीक है। चलिए अगले मुद्दे पर चलते हैं हम लोग।
एनटीपीसी का क्वेश्चन देखिए, इजी टू मॉडरेट है यूथ वॉइस जी, बहुत आसान सवाल है। आसान से जो भी थोड़ा भी पढ़ने वाला बच्चा होगा इजिली 90% से प्लस क्वेश्चन स्कोर करेगा, 90% से मतलब प्लस क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आएगा। चलिए अगले मुद्दे पर चलते हैं हम लोग। अगला मुद्दा, अगला सवाल, which of the following which one of the which of the following one of the following is also called the milk sugar. इसमें कौन सा एक मिल्क शुगर है? ग्लूकोज, फ्रक्टोज, लैक्टोज या माल्टोज? इसका आप लोग उत्तर दीजिए। चलिए इसका आप लोग उत्तर दीजिएगा सभी लोग। क्वेश्चन नंबर 18, और लास्ट में एक न्यूमेरिकल भी कराऊंगा बेहतरीन सा। चलिए तो दोस्तों मिल्क शुगर की जब ग्लूकोज की बात करते हैं तो glucose is the simplest form of sugar, सबसे सिंपलेस्ट शुगर है ये, है ना। जिसका फॉर्मूला क्या है दोस्तों, तो आप लोग जानते होंगे इसका जो फॉर्मूला होता है ग्लूकोज का, that is C six H twelve O six. Fructose it is sweetest form of sugar, sweetest form है शुगर का, शुगर का सबसे मीठा रूप है, जो दोस्तों कहाँ पर पाया जाता है आपका फ्रूट्स में, और फ्रूट्स की स्टडी क्या कहते हैं हम लोग, पोमोलॉजी कहते हैं। Lactose it is milk sugar, ये दोस्तों किस में पाया जाता है, मिल्क में पाया जाता है। लेकिन लैक्टोज किससे किससे मिलकर बना होता है, ग्लूकोज और किससे मिलकर दोस्तों, गैलेक्टोज से मिलकर बनता है। ग्लूकोज और जब गैलेक्टोज मिलता है तब जाकर बनता है आपका लैक्टोज। और माल्टोज की जब बात करता है दोस्तों, माल्टोज किससे किससे मिलकर बनता है, ये ग्लूकोज और ग्लूकोज से मिलकर बनता है। इस चीज को भी आपने याद रखना है। ये पाया किसमें जाता है, ये पाया जाता है चावल या चावल का जो माड़ होता है, यानी चावल से जो पानी निकलता है ना, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, दैट इज कॉल्ड माड़, है ना। उसमें पाया जाता है आपका क्या, माल्टोज। क्लियर है यहां तक? बहुत बढ़िया अर्चिता जी, हम भी देखते हैं कभी-कभी आपको, है ना। चलिए अगले मुद्दे पर चलते हैं हम लोग। यहाँ तक किसी को कोई समस्या हो, परेशानी हो तो आप लोग बता सकते हैं। और इसी तरह सेशन को सभी बच्चे लाइक भी करें, ज़्यादा से ज़्यादा सेशन को आप लोग शेयर भी करिए, ठीक है। मैं भी मिलूंगा, टेंशन नहीं लीजिए। मैंने तो बताया है ना सभी बच्चों को, जिनका भी सिलेक्शन हो बस मैसेज करो, कॉल करो, है ना, कि सर I am selected, मैं आऊँगा खुद पार्टी देने। मैंने तो नौ सभी को बोल रखा है, है ना। और फेसबुक पे मैं आराम से मिल जाता हूँ, है ना, ईजिली आप सर्च करेंगे मेरा नाम मिल जाएगा, वहाँ पर एक मैसेज कर दीजिए, है ना। REET के एग्ज़ाम के लिए लेवल 2 के लिए कौन-कौन सी बुक पढ़ना बेस्ट होगा, प्लीज़ बताएं। वंदना जी, REET के एग्ज़ाम के लिए आप राजस्थान का जो बोर्ड है, राजस्थान बोर्ड की साइंस की किताब पढ़ लीजिए, छठी, सातवीं और आठवीं की, मोर देन इनफ है। ज़्यादा आपको और पढ़ना है तो नवीं और दसवीं की भी किताब पढ़ लीजिए, उससे ज़्यादा आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। That is more than enough. अच्छा चलिए अगले मुद्दे पर चलते हैं हम लोग। अगला मुद्दा, अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर। Which one of the following one, uh, which one of the following is commonly known as pond silk? इसमें से किसे पॉन्ड सिल्क के नाम से जानते हैं? ठीक है, पॉन्ड सिल्क के नाम से किसे जाना जाता है? यूलोथ्रिक्स, राइजोपस, यीस्ट या स्पाइरोगायरा। बजरंग बली जी भी जुड़ चुके हैं हमारे साथ। अच्छा, तो टेलीग्राम भी है ना शर्मिष्ठा जी, है ना। चलिए इसका आप लोग उत्तर दीजिएगा, क्या सही उत्तर है कि पॉन्ड सिल्क किसे कहते हैं हम लोग? तो यहां पर याद रखिएगा पॉन्ड सिल्क कहा जाता है दोस्तों किसे? स्पाइरोगायरा को पॉन्ड सिल्क कहते हैं। और सिल्क किसे याद रखिएगा? सिल्क वॉर्म। सिल्क वॉर्म का उत्पादन क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है सेरीकल्चर। क्या बोलते हैं इसे? सेरीकल्चर। ठीक है, तो इसका सही उत्तर है option D is the right answer. चलें अगले सवाल पर मूव करें। कुछ चीज़ें नहीं पढ़ी होगी अर्चिता जी आपने, है ना, या क्लास आपने नहीं देखी होगी। क्लास अगर आपने देखी होती, क्लास तो आपने पूरी देखी थी, फिर ऐसा कैसे हो गया? ओ दैट्स ग्रेट, बहुत बढ़िया। चलिए अगले मुद्दे पर मूव करते हैं हम लोग। अगला मुद्दा, अगला सवाल, अगला प्रश्न। The sense of balance is attend by. ये कुछ बच्चे तो इसका बिल्कुल सही जवाब देंगे, यानी जो बैलेंस है, बैलेंस का सेंस जो हमारे शरीर में किसके द्वारा रहता है? सेरेब्रम इक्विलिब्रियम के द्वारा, थैलेमस इक्विलिब्रियम के द्वारा, सेरेबेलम इक्विलिब्रियम के द्वारा या स्पाइनल कॉर्ड के इक्विलिब्रियम के द्वारा। इसका आप लोग उत्तर दीजिएगा। आलोक सिंह जी, मेरा नाम है Gyanprakash Jha, ठीक है। चलिए इसका आप लोग जवाब दीजिएगा कि जो बैलेंस का जो सेंस है वो हमारे बॉडी में किसके द्वारा होता है? सेरेब्रम, थैलेमस, सेरेबेलम या फिर स्पाइनल कॉर्ड। चलिए देखते हैं क्या सही जवाब है। तो याद रखिएगा दोस्तों, बैलेंस का जो काम होता है हमारे बॉडी में वो कौन करता है? वो करता है दोस्तों सेरेबेलम, है ना। सेरेबेलम जो होता है, यानी कि जिसे हम लोग क्या कहते हैं, इसे सेरेबेलम ही कहा जाता है। ये दोस्तों हमारे शरीर के अंदर क्या करता है? बैलेंस का काम करता है, यानी कंट्रोल और कोऑर्डिनेशन का काम करता है। और याद रखिएगा जब भी कोई व्यक्ति शराब पीता है तो उसमें क्या प्रभावित होता है? उसका सेरेबेलम ही प्रभावित होता है। Cerebrum it is largest part of our brain. और सेरेब्रम को दो पार्ट में कौन डिवाइड करता है ये बताइए आप लोग, कौन सा सेरेब्रम को दो पार्ट में डिवाइड करता है?
जब बात करता है दोस्तों हम लोग स्पाइनल कॉर्ड की, स्पाइनल कॉर्ड क्या करता है? रिफ्लेक्स एक्शन को कंट्रोल करता है। और रिफ्लेक्स एक्शन इसकी खोज किसने करी है दोस्तों? मार्शल हॉल ने। रिफ्लेक्स एक्शन का पता सबसे पहले किसने लगाया था? मार्शल हॉल ने लगाया था। थैलेमस पेन का एहसास कराता है दोस्तों ठंड और गर्म, ठंडा और गर्म का एहसास भी कौन कराता है? थैलेमस ही कराता है। इस चीज को भी आपने याद रखना है। बहुत बढ़िया। सेरेब्रम को दो पार्ट में बांटता है कौन? कॉर्पस कलेशियम। बहुत अच्छे। अगले मुद्दे पर चलते हैं। अगला मुद्दा, अगला सवाल, production of which one of the following is a function of liver, यानी कि इसमें किसका प्रोडक्शन करना लीवर का एक फंक्शन है, ये आपको बताना है। यूरिया, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, म्यूकस और लाइपेज। इसका आप लोग उत्तर दें सभी लोग, क्योंकि उनका कंट्रोल ही नहीं रहता अर्चिता जी खुद पर। <laughs> चलिए अगले मुद्दे पर चलते हैं। इस सवाल की जब बात करते हैं हम लोग तो याद रखिएगा जो आपका लीवर है, लीवर में सिंथेसिस होता है किसका? यूरिया का, जिसका फॉर्मूला है N H two C O N H two, है ना। ये क्या करता है? यूरिक एसिड और अमोनिया, इस दोनों को ही कन्वर्ट करता है किसमें? यूरिया में। इसलिए इसका निर्माण कहाँ पर? यूरिया में होता है। एच सी एल स्टमक, म्यूकस भी कहाँ का हिस्सा है दोस्तों? स्टमक का ही हिस्सा है, है ना। और ये लाइपेज की जब बात करते हैं दोस्तों, ये कहाँ से सिक्रेट होता है? ये पैनक्रियाज से सिक्रेट होता है, जिसका काम होता है वसा के पाचन में मदद करता है, help in digestion of fat. अच्छा, आदमी ड्रिंक क्यों करते हैं बताइए संजय जी, इसका जवाब दीजिए, आदमी ड्रिंक क्यों करते हैं? <laughs> अपने स्ट्रेस को दूर करने के लिए। बाकी जो पीते हैं वही बता सकते हैं ना इसको सही तरीके से। किसी मतलब शराबी को पकड़िए, नाली में कभी चलेंगे सड़क पे तो नाली या कहीं गिरे हुए मिले जाएंगे, उसको पानी मार के उठाइए और पूछिए भाई क्या है समस्या बताओ, खुद ही पता चल जाएगा क्यों पीते हैं, है ना। अच्छा, सोनू जी बता रहे हैं गम भुलाने के लिए। अच्छा, कई लोग गम में आने के लिए भी पीते होंगे, हमको ऐसा लग रहा है। अच्छा, किडनी क्या करता है? किडनी वाटर को बैलेंस करता है, किडनी यूरिया को फिल्टर करता है कंचन जी, है ना। किडनी जो है वो यूरिया को क्या करता है? फिल्टर करता है ब्लड से। जबकि यूरिया का निर्माण जो होता है ना, यूरिया को जो सिंथेसिस करता है, यूरिया का जो प्रोडक्शन होता है ना, वो कहां पर होता है? वो हमारे लीवर में होता है। ठीक है, क्लियर है पॉइंट।
चलिए अगले मुद्दे पर चलते हैं। अगला मुद्दा, अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा। The floral part that produces pollen grains, यानी कि फूल का वह हिस्सा जो पॉलन ग्रेन्स का उत्पादन करता है, पॉलन ग्रेन्स को उत्पादन करता है, वो क्या है? सिपल, ओवेरी, पेटल या फिर एंथर। इसका क्या सही उत्तर है ये आपको बताना है। हाँ, उसमें मदद करता है अर्चिता जी, है ना। इसका आप लोग उत्तर दीजिएगा। अच्छा, ये तो, ये तो सवाल हो गया निर्मल बाबा वाला। शिवम जी, इसका मैं कैसे बता सकता हूँ उपाय? हाँ कि <laughs> है ना। चलिए हम लोग जब बात करते हैं इस सवाल की तो दोस्तों पॉलन ग्रेन्स, इसका जो उत्पादन होता है वो होता है एंथर पर, और एंथर से जब पॉलन ग्रेन स्टिग्मा पर जाता है तो इसे हम लोग क्या कहते हैं? पॉलिनेशन कहते हैं, है ना। पॉलिनेशन यानी इसे हम लोग परागन कहते हैं, इसे हम लोग परागकण कहते हैं, परागकण कहते हैं इसे, ठीक है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर है option D, anther is the right answer, ठीक है। और सेशन को आप लोग लाइक भी करिए सभी लोग, इसी तरह सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर भी करें। बाकी कल दोस्तों आपकी सुबह नौ बजे क्लास होगी, जिसमें we will discuss important questions of history for NTPC exam and seven P M पर हम लोग डिस्कस करेंगे दोस्तों। तो याद रखिएगा कल के पूछे गए एनटीपीसी के प्रश्नों को, और रात में नौ बजे हम लोग देखेंगे कल MOCK TEST-18। तो आप लोग कल भी नौ बजे रात में जुड़ेंगे यहाँ पर, जिसमें हम लोग MOCK TEST-18 देखेंगे। अगले मुद्दे पर चलते हैं। अगला मुद्दा, अगला सवाल, which of the following one is a communicable disease. इसमें से कौन सा एक कम्युनिकेबल डिजीज है? हाँ ज्योति राजपूत जी, प्रतिदिन नाइन पी एम पर क्लास होती है डेली, है ना। डेली हम आपको मिलते हैं यहाँ पर नौ बजे। सीजीएल के लिए कंचन वर्मा जी, और S, let's crack SSC and railway exam है, let's crack SSC and railway ये चैनल है, यहाँ पर आप क्लास देख सकती हैं। सुबह नौ बजे क्लास होती है, सुबह नाइन ए एम पर, ठीक है। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है, हाँ वो अभी करवाएंगे, पच्चीस क्वेश्चन के बाद करवाएंगे शिवम जी, चिंता मत करिए, उसे भी करवाएंगे। मैंने बोला हुआ है कि मैं लास्ट में करवाऊंगा, तो आप टेंशन नहीं लीजिए, जो मैंने बोला है वो मैं कराऊंगा। यहाँ पर दोस्तों आर्थराइटिस बीमारी है जिसे हम लोग बोलते हैं गठिया, यूरिक एसिड जम जाता है कहाँ पर? हमारे बोन ज्वाइंट पर। वर्ल्ड आर्थराइटिस डे कब भैया? बारह अक्टूबर को। डायबिटीज एक डीजनरेटिव डिजीज है, आर्थराइटिस भी एक डीजनरेटिव डिजीज है, ये चौदह नवंबर को मनाते हैं इसको लेकर डे। और डायबिटीज में क्या होता है, ग्लूकोज का लेवल बढ़ जाता है हमारे बॉडी में, जो कि इंसुलिन की कमी से होता है, ठीक है। Cancer, irregular growth of cell and tissues, cancer का डे चार फरवरी को।
स्टडी ऑफ कैंसर ऑन्कोलॉजी होता है। कैंसर के जो सेल होते हैं उसे ऑन्कोजीन कहते हैं, जो कैंसर को उत्पादन करने वाले सेल होते हैं। यहाँ पर जो दोस्तों डिप्थीरिया एक बीमारी है बैक्टीरिया से होने वाली, जिसका नाम है कॉरिनीबैक्टीरियम डिप्थेरी, यानी कि ये तीनों जो हैं नॉन कम्युनिकेबल डिजीज हैं, लेकिन ये भाई साहब डिप्थीरिया जो है ये कैसा एक कम्युनिकेबल डिजीज है जो किसके कारण होता है, बैक्टीरिया के कारण होता है। इस चीज़ को आपको याद रखना है। चलते हैं हम लोग अगले सवाल के ऊपर। हाँ अर्चिता जी, ये बात आपने सही कही है, है ना। और शादीशुदा लोग इसलिए ज़्यादा लेते हैं ना कि उनको मतलब जब वो घर पहुंचे तो घर में कुछ भी बातें हो, कुछ भी सुनने को मिले, कोई फ़र्क ना पड़े, क्योंकि कंट्रोल दिमाग में रहता ही नहीं है खुद में, तो सुन के अपना पता ही नहीं चलेगा क्या सुनना पड़ रहा है, है ना। इसलिए वो अपना जब भी जाते हैं तो इन जनरल हम बता रहे हैं, ये हर किसी के लिए नहीं है। इन जनरल लोग क्या करते हैं, जब घर जाते हैं थोड़ा लेके ही जाते हैं, कुछ भी सुनाई पड़े फ़र्क ही नहीं पड़ेगा बंदे को, है ना। चलिए अगले मुद्दे पर चलते हैं हम लोग। अगला मुद्दा, अगला सवाल, EEG is used to detect the functioning of, EEG जो है वो किसके फंक्शनिंग को डिटेक्ट करने के लिए किया जाता है? ब्रेन, किडनी, लंग या हार्ट। ठीक है, इसका आप लोग उत्तर दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 24। ठीक है, चलिए जब हम लोग बात करते हैं इस सवाल की दोस्तों, ईईजी का मतलब क्या होता है? ईईजी का मतलब होता है इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राफी। ठीक है, क्या बोलता है इससे? इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राफी। और ये किसके लिए होता है? ब्रेन के लिए। किडनी से रिलेटेड टर्म है दोस्तों, याद रखिएगा डायलिसिस। डायलिसिस जो होता है वो किडनी का कराया जाता है। किडनी की स्टडी को नेफ्रोलॉजी कहते हैं, लंग्स की स्टडी को पल्मोनोलॉजी कहते हैं, और हार्ट का जो दोस्तों आपका एक्टिविटी चेक करते हैं उसके लिए कराता है ईसीजी यानी इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी। तो इसका सही उत्तर क्या है? It's correct answer is option A, brain is the right answer. Clear है यहाँ तक? किसी को इसमें कोई समस्या हो, परेशानी हो तो आप लोग बता सकते हैं। अगले मुद्दे पर चलते हैं हम लोग। अगला मुद्दा, अगला सवाल, what is the other name for vitamin B two? Vitamin B two का दूसरा नाम क्या है? राइबोफ्लाविन है, थायमिन है, डेक्सट्रोज है या फिर हेमोग्लोबिन है? क्या इसका सही उत्तर है? चलिए इसका आप लोग उत्तर दीजिएगा। हाँ जी, बहुत अच्छे।
इसका आप लोग उत्तर दें, क्या सही उत्तर है? विटामिन बी टू का दूसरा नाम क्या है? तो विटामिन डू का, बी का, बी टू का दोस्तों जो दूसरा नाम है वो क्या है? राइबोफ्लाविन है। थायमिन किसका है? विटामिन बी वन का है। डेक्सट्रोज जो है दोस्तों सबसे अबंडेंट मात्रा में मिलने वाला ये ग्लूकोज है, है ना। और हेमोग्लोबिन जो है दोस्तों ये क्या है? एक प्रकार का प्रोटीन है जिसका काम क्या होता है? ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्टेशन। विटामिन बी टू को ही दोस्तों हम लोग विटामिन जी भी कहते हैं। और विटामिन बी टू के बारे में याद रखिएगा, इससे एक बीमारी होती है, हाई, अ, मतलब विटामिन बी टू के बारे में फोटोफोबिया, और इससे एक बीमारी होती है दोस्तों किलोसिस। ठीक है, अब लास्ट में दोस्तों एक न्यूमेरिकल है, बहुत ही बेहतरीन न्यूमेरिकल है, काफ़ी अच्छा न्यूमेरिकल भेजा है इन्होंने, तो इस न्यूमेरिकल को हम लोग कर लेते हैं। ठीक है, क्वेश्चन है, इनका क्वेश्चन थोड़ा समझिएगा, शिवम तिवारी जी ने भेजा है राजस्थान से। कोई सिक्स के जी का मैं सवाल लिख रहा हूं यहां पर, कोई सिक्स के जी द्रव्यमान का पिंड, द्रव्यमान का पिंड फ्रिक्शनलेस घर्षण रहित सरफेस पर यानी क्षैतिज पृष्ठ पर तीन मीटर पर सेकंड की एक समान चाल से फिसल रहा है। सवाल को ध्यान से पढ़िए, समझिएगा। कहा जा रहा है कि सिक्स किलोग्राम द्रव्यमान का एक पिंड है, ये कोई एक फ्रिक्शनलेस सरफेस है, इसका मास मान लीजिए कितना है, सिक्स के जी है, और ये तीन मीटर प्रति सेकंड के स्पीड से क्या कर रहा है, फिसल रहा है इस पर। ठीक है, इस पिंड को इसी चाल से, कहा जा रहा है कि इस पिंड को इसी चाल से इस सरल रेखा पर, है ना, इस सरल रेखा के अनुदिश गति कराने के लिए आवश्यक बल है। तो भाई साहब जब इसी स्पीड से इसे वो कराना है, क्या बोलते हैं, इसी स्पीड से जब इसे गति कराना है और फ्रिक्शनलेस सरफेस से कोई फ्रिक्शन है ही नहीं, तो कोई फोर्स क्यों लगाएंगे, जीरो न्यूटन का फोर्स लगेगा। तो हमारा सही उत्तर क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन है इसमें। इसमें ऑप्शन था सत्ताईस न्यूटन था, चौवन न्यूटन था, अट्ठारह न्यूटन था और जीरो न्यूटन था। ठीक है, तो सही उत्तर इसका क्या हो जाएगा, जीरो न्यूटन। और इस तरह का सवाल तिवारी जी मैंने कराया था, है ना, आप लोगों को अगर याद हो तो इस प्रकार का मैंने सवाल ऑलरेडी मॉक में करवा रखा है, है कि नहीं? जो रेगुलर बच्चे होंगे उनको पता होगा। समझ में आ गया सभी को? और कुछ बच्चे तो सवाल पढ़ो नहीं, जवाब देना शुरू कर देते हैं। अरे भैया पूरा सवाल तो पहले सुन लिया करो। आ गया शिवम जी समझ में? और किसी का कोई सवाल रहता है ना ऐसा, अगर किसी का डाउट हुआ करे आप ग्रुप में डाल दीजिए और हमें टैग कर दीजिए, है ना, क्योंकि जब भी ग्रुप में आप कोई चीज़ डालते हो ना तो अगर टैग नहीं करते तो मुझे पता नहीं लगता। अब ग्रुप में क्या होता है, हज़ारों मैसेज रहते हैं, तो उतना तो मैं पढ़ता नहीं, तो कभी जब भी ऐसा हो तो आप हमें एट द रेट करके आप टैग कर दिया करो मुझे, ताकि मुझे पता चल जाएगा, तो मैं वही सिर्फ मैसेज देख पाता हूँ उसमें। तो ऐसा कोई डाउट हो तो आप हमें ग्रुप पे मैसेज कर सकते हैं, है ना, ताकि मैं जो भी आपके डाउट हो उसे क्लियर कर सकूं। ठीक है, बहुत बढ़िया स्टडी मित्र जी, खाइए दो तीन मिठाई हमारी तरफ से भी।
हाँ ज्योति राजपूत जी बिल्कुल करवा देंगे। और किसी का कोई दिक्कत है, समस्या है तो आप बताइए। अब ये नहीं कहना कि भाई कि मेरी एक्स गर्लफ्रेंड का शादी हो रहा है या फिर परसों मेरी आ, मेरे बॉयफ्रेंड का शादी होना, वो सब नहीं। पढ़ाई से रिलेटेड कोई डाउट है तो पूछिए, है ना। उस डाउट के लिए आप संजय चौधरी जी को भेज सकते हैं ऐसे डाउट्स, उसमें वो एक्सपर्ट हैं, है ना, मतलब शादी कराने में और तोड़वाने में, दोनों में। चलिए खैर हम लोग आते हैं यहाँ पर। सेशन को आप लोग क्या करिए, लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए और टेलीग्राम चैनल है Hello Teachers, इसे आप लोग जरूर ज्वाइन करिए, ठीक है, ताकि यहाँ पर आपको वीडियोस के लिंक मिल जाए। और यह है मेरा कोड जी वाई एन वन जीरो, इसको यूज़ कर आप टेन परसेंट का डिस्काउंट ले सकते हैं, ठीक है, जब भी Unacademy का Subscription आप परचेज करते हैं। और Unacademy पर थर्टीन्थ जैन से मेरी क्लास स्टार्ट हो रही है सुपर tet के लिए, है ना, प्लस कोर्स स्टार्ट हो रहा है जो मार्च तक आपका चलेगा, जिसमें सुपर tet के लिए complete Science आपको करवाया जाएगा, है ना। और दोस्तों कल मेरी क्लास होगी सुबह नौ बजे, जिसमें हम लोग हिस्ट्री के इंपॉर्टेंट सवालों को देखेंगे। फिर शाम में सात बजे एनटीपीसी में पूछे गए प्रश्नों को हम लोग देखेंगे और रात में नौ बजे mock test होगा यहीं पर, MOCK TEST-18, ठीक है। अब यहाँ तक किसी को कोई समस्या वगैरह है तो आप लोग पूछ लें। नाइलॉन भी तो फाइबर ही है ना कंचन जी, उसके लिए पॉलीमर का लेक्चर देखिए ना आप। हाँ बिल्कुल संजय जी अवश्य बुलाएंगे, है ना। इस समाज के प्राणी है ना सुमित जी, समाज में चीज़ों को देखते हैं, है ना, तो मतलब पता चलता रहता है लोगों के दुख से, है ना। मैं शादीशुदा नहीं ना, मेरे मित्रगण तो है ना, उनकी परेशानियां तो देखता हूँ कि कितने परेशान हैं बेचारे, फ़ोन करते हैं। और कब फ़ोन करेंगे, जब वो मतलब ड्रिंक करते हैं तभी फ़ोन करेंगे, है ना। ऐसे ऐसे मित्र हैं, ऐसे पूरा मतलब याद नहीं आएगा, है ना। तो उनकी परेशानी देखता हूँ तो पता चलता रहता है। चलिए यहाँ तक किसी को कोई समस्या हो तो बताएं, नहीं तो मिलेंगे हम लोग फिर से कल सुबह। चलिए फिर मिलते हैं हम लोग सुबह कितने बजे, नौ बजे। तब तक के लिए सभी को thank you so much, bye bye, take care and good night to everyone.